Shiva एक ऑफिस का बॉस था, इसलिए उसे secretary की ज़रूरत थी। एक दिन वो अपने एक एम्प्लॉय से कहता है, सुनो, मुझे secretary की ज़रूरत है, तुम कल अपने ऑफिस में एक secretary लेके आना। इतना कहता है। इसके बाद वो एम्प्लॉय कहता है, ठीक है सर। इतना कहकर अगले दिन वो रेवा नाम की एक खूबसूरत लड़की को Shiva के पास लेकर आता है। जब Shiva रेवा को देखता है तो वो सोचता है, अरे वाह, ये लड़की तो बहुत ज़्यादा सुंदर है। तभी उसका एम्प्लॉय कहता है, सर ये आपकी नई secretary है, आज से ये आपको सब कुछ बताएगी। इतना कहता है। इसके बाद Shiva कहता है, ठीक है ठीक है, अब तुम जा सकते हो। इतना कहकर वो अपने एम्प्लॉय को वहाँ से भेज देता है। इसके बाद वो रेवा से बातें करता है और रेवा से बातें करते करते Shiva को रेवा से प्यार हो जाता है और ये बात रेवा को मालूम पड़ता है तो रेवा सोचती है, ये तो इस ऑफिस का बॉस है और उसे मुझसे प्यार हो गया है, अब मैं इस चीज़ का फ़ायदा उठाऊंगी और यहाँ पर काम नहीं करूँगी और बिना काम की ही यहाँ से सैलरी लूँगी। इतना सोचकर वो सारा काम Shiva से ही करवाती थी। एक दिन Shiva सोचता है, ये रेवा जब से यहाँ पे आई है वो एक भी काम नहीं करती है, मैं उससे प्यार करता हूँ, इस चीज़ का वो फ़ायदा उठा रही है और सारे काम मुझसे ही करवाती है, मैं इस ऑफिस का बॉस हूँ, फिर भी उसने मुझे नौकर बना के रखा है, उसे सबक सिखाना पड़ेगा। इतना सोचता है। तभी वहाँ पर रेवा आती है और कहती है, सुनिए बॉस, आज मैं बाहर घूमने के लिए जा रही हूँ और आप मेरा आज का सैलरी मत काटना, वैसे मेरे पास यहाँ पे काम करने के लिए टाइम नहीं है। इतना कहती है। ये बात सुनकर Shiva को गुस्सा आता है तो Shiva कहता है, तुम मेरी एक एम्प्लॉय हो, सिर्फ एम्प्लॉय, समझी, मैं तुमसे कोई प्यार नहीं करता, चुपचाप यहाँ पे काम करो वरना मैं तुम्हें यहाँ से बाहर निकाल दूंगा और मैं तुम्हें इस महीने का पगार भी नहीं दूंगा क्योंकि तुमने इस महीने में कुछ काम नहीं किया है और सारा काम मुझसे ही करवाया है। इतना कहता है। ये बात सुनकर रेवा को झटका लगता है।